Hello dear friends, welcome back on your YouTube channel Agri Capital. आज के इस वीडियो के माध्यम से अपन डिस्कशन करेंगे ICAR UG के अंदर और पीजी के अंदर जो भी स्टूडेंट एडमिशन लेते हैं उनको स्कॉलरशिप किस बेसिस पे मिलती है, स्कॉलरशिप मिलने के रूल्स क्या है। तो आप अभी तक हमारे चैनल पे नए हो और चैनल ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको इसी प्रकार की इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले ऑथेंटिक इसी यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलेगी। तो बिना देरी किए अपन चलते हैं डायरेक्ट वीडियो में। ICAR scholarship एनटीएस क्या है, इसका कंप्लीट अपन इस वीडियो के माध्यम से आपको बता देंगे कि किन किन स्टूडेंट्स को मिलेगी और कौन कौन से स्टूडेंट एलिजिबल है। तो सबसे पहले आपको एनटीएस का मैं बता देता हूँ। नेशनल टैलेंट स्कॉलरशिप एनटीएस की फुल फॉर्म है। जो भी स्टूडेंट ICAR के अंदर सिलेक्टेड होते हैं उनको मिलती है। अब हु इज़ एलिजिबल, कौन कौन से स्टूडेंट एलिजिबल है। सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि आप जैसे अपने ICAR का एग्ज़ाम आपने सीयूईटी का दे दिया, उसमें ICAR फिल किया है, काउंसलिंग के टाइम में यदि आप कॉलेज ले रहे हो, कॉलेज लेते वक्त आपने यदि अपने ही स्टेट में कॉलेज ले लिया, जैसे कोई स्टूडेंट उत्तर प्रदेश से है, कोई स्टूडेंट बिहार से है, कोई स्टूडेंट उड़ीसा से है, कोई स्टूडेंट राजस्थान से है, यदि ये स्टूडेंट अपने ही होम स्टेट के अंदर एडमिशन ले लेंगे किसी एग्रीकल्चर की यूनिवर्सिटी में, तो उनको ICAR scholarship नहीं देगा ये एनटीएस। ठीक है, आप समझ गए होंगे मे बी। तो आपको यदि एनटीएस लेनी है तो आपको एडमिशन अपने स्टेट से बाहर के स्टेट में एडमिशन लेना पड़ेगा। ये सेम का सेम रूल एमएससी में ही लागू होता है। ठीक है, तो जिनको भी स्कॉलरशिप चाहिए अपने स्टेट को छोड़ना पड़ेगा, सबसे पहली बात ये है। उसके बाद में आपको स्कॉलरशिप मिलती कब है, आपको मैं बता देता हूँ कि ICAR में कहा जाता है कि आपको पर मंथ तीन हज़ार रुपये स्कॉलरशिप मिलती है, लेकिन वो हर महीने महीने स्कॉलरशिप आपके खाते में नहीं आएगी। आपकी या तो सेमेस्टर एंड में आएगी या आपकी वन ईयर कंप्लीट होने के बाद में आपके खाते में आ जाएगी। ठीक है, ये बात होगी। अब मैं आपको इम्पोर्टेंट रूल बता देता हूँ कि a student eligible for scholarship provide he and she take up studies in approved course and takes admission in agriculture university located outside their state of domicile. मैंने ये बात आपको बता दी कि आपका एडमिशन अपने स्टेट के बाहर होना चाहिए। Maintain merit and good conduct as a certified by head of the college university institution, यानी कि आपको जो मेरिट आपके स्कोर है उसको मेंटेन रखना है। और उसके बाद में अगला आपका ये है कि आपको किसी भी कॉलेज के अंदर आपके जो भी प्रोटेस्ट हो रहे हैं, स्ट्राइक हो रही है, उसके अंदर आप पार्टिसिपेट मत करना। अदरवाइज़ आपके ऊपर कुछ ऐसे एलिगेशन लग गए, आपके ऊपर कुछ ऐसे केस लग गया तो आपकी स्कॉलरशिप वहाँ से रोक दी जाएगी। ठीक है, उसके बाद में आपको कोई भी जॉब नहीं करनी है। ठीक है, यानी कि आप ऐसे जॉब कर सकते हो लेकिन कॉलेज के अंदर ऐसा कोई पता नहीं चलना चाहिए कि आप कोई जॉब कर रहे हो। ठीक है, उसके बाद में यदि कोई स्टूडेंट भी इसमें छोड़ के जा रहा है कॉलेज तो उसको भी स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी।
यदि स्कॉलरशिप मिल भी गई है तो स्कॉलरशिप आपको वापस देनी पड़ेगी, ठीक है। और वापस नहीं दोगे तो आपको डॉक्यूमेंट नहीं देंगे। उसके बाद में आपका किसी भी सब्जेक्ट के अंदर बैक नहीं होना चाहिए, ठीक है, ये बात होगी। अब ये बात बता दी कि सर स्कॉलरशिप की बात कर रहे हो, कितनी स्कॉलरशिप मिलेगी, तो मैं बता दूं आपको पर मंथ के हिसाब से यूजी के स्टूडेंट्स हैं उनको तीन हज़ार रुपये मिलेगी, ठीक है। अब एक स्टूडेंट को, जो भी स्टूडेंट्स जो मेरा ये वीडियो देख रहे हैं और इस बार एडमिशन लेने वाले, उनसे एक मेरा छोटा सी सलाह रहेगी, सजेशन रहेगा कि जिनके भी पास एसबीआई का बैंक अकाउंट नहीं है तो आज ही आप एसबीआई का बैंक अकाउंट खुलवा लीजिए, या अदरवाइज़ आपको कॉलेज में आके खुलवाना पड़ेगा और बहुत सारी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, ठीक है। तो जिन भी स्टूडेंट के पास एसबीआई का अकाउंट नहीं है, जल्दी से जल्दी अपना आप एसबीआई बैंक अकाउंट ओपन करवा लीजिए, आपके पास अभी टाइम है, ठीक है। जल्दी से जल्दी जो भी स्टूडेंट है ये काम कर लीजिए। और अगला क्वेश्चन मेरा ये है कि आपके किसी भी सब्जेक्ट में डिग्री के अंदर कोई भी बैक नहीं रहनी चाहिए, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट बीएससी एजी में एडमिशन लेना चाहते हैं, जिनके अच्छे स्कोर है, आप हमसे कांटेक्ट कीजिए, आपको स्टडी मटेरियल भी हम प्रोवाइड करवा देंगे ताकि आपकी आ, कोई भी बैक ना आए। उसके बाद में आपकी सीजीपीए कितनी होनी चाहिए, जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी, जिसकी सात से अबो रहेगी उनको ही स्कॉलरशिप मिलेगी। एससी एसटी के जो स्टूडेंट हैं उनकी 6.5 से अबो रहेगी तो उनको ही स्कॉलरशिप मिलेगी। ये मैंने बता दिया आपका स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग रूल्स। आपको किसी भी तरह की कोई भी क्वेरीज हो तो जो नीचे हेल्पलाइन नंबर दिए गए हैं उनसे डायरेक्टली हमसे कांटेक्ट कीजिए। इसी प्रकार की इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलती रहेगी। आपने अभी तक यार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए और मिलते किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे, देखते रहिए Agri Capital का यूट्यूब चैनल। Thank you.